Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज का मैं वीडियो लेकर आया हूं Bscagriculture सेकंड सेमेस्टर वालों के लिए। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Principle of organic farming का जो अभी एग्जाम हुआ है उसके आंसर की, और आंसर की आप लोग अपनी मैच कर लीजिए और इसके आंसर मैं आप लोगों को उत्तर बताने वाला हूँ। तो हमारे पास अभी बुकलेट सीरीज जो है वो सी नंबर की है और इसका जो पेपर कोड है दो हज़ार पाँच है और बुकलेट सीरीज सी है। तो अपने अनुसार आप लोग जल्दी से मिलान कर लीजिए और चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। चलिए, इसमें पहला क्वेश्चन है कि नीला हरा शैवाल जैविक कृषि में किसके स्रोत के रूप में जाना जाता है? तो ये नाइट्रोजन स्रोत के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन बी सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में पॉलीकल्चर का सिद्धांत क्या है? तो पॉलीकल्चर का सिद्धांत लगातार एक ही फसल की खेती करना। ऑप्शन बी सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में सहफसली खेती क्या होती है? विभिन्न फसलों को क्रमशः पंक्तियों में बोना सहफसली खेती कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी नंबर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट आईपीएम का सिद्धांत जैविक कृषि में क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि अनेक रणनीतियों का उपयोग करके कीट नुकसान को कम करना। ऑप्शन डी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में कवर क्रॉपिंग क्या होती है? तो कवर क्रॉपिंग भूमि को ढकने के लिए द्वितीयक फसल की खेती करना कवर क्रॉपिंग होती है। ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एपीडा जैविक कृषि के संबंध में भारत में क्या कार्य करता है? तो जैविक उत्पादों के निर्यात और आयात को नियंत्रित करता है। ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन है जैविक कृषि में कंपेनियन प्लांटिंग क्या होती है? कंपेनियन प्लांटिंग क्या होती है कि ऑप्शन बी सही होगा। ऐसी फसलें जो एक साथ उगाई जाने पर एक दूसरे के लिए लाभदायक होती हैं। अगला क्वेश्चन होगा कि जैविक कृषि, जैविक खाद जैविक कृषि में क्या योगदान प्रदान करती है? तो पौधों के विकास के लिए पोषक तत्व। तो ऑप्शन नंबर सी नंबर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइकोराइजा एक प्रकार की फफूंद का जैविक कृषि में उपयोग होता है। तो किस प्रकार का उपयोग होता है? तो ये जो उपयोग होता है वो पोषण सोखने की क्षमता बढ़ाने के लिए। ऑप्शन नंबर सी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में मल्चिंग का अभ्यास मदद करता है। तो क्या करता है? मृदा की नमी को हानि को कम करता है। ठीक है। अगला क्वेश्चन होगा कि जैविक कृषि में बायोडायनामिक कृषि पर जोर दिया जाता है। तो यूज ऑफ जीन युक्त जीवों का जो उपयोग होता है ये बायोडायनामिक कृषि पर जोर होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन सी एक जैविक कीटनाशक नियंत्रण विधि नहीं है? तो जैविक कीटनाशक नियंत्रण विधि कौन सी नहीं? सिंथेटिक कीटनाशक का उपयोग करना। ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में वर्मी कंपोस्ट क्या होती है? तो वर्मी कंपोस्ट केंचुओं का उपयोग करके कंपोस्ट को नष्ट करना क्या कहलाता है? वर्मी कंपोस्ट कहलाता है। अगला क्वेश्चन होगा सर्टिफाइड जैविक का क्या अर्थ होता है? तो प्रमाणन संगठन द्वारा निर्धारित विशिष्ट मानदंडों को पूरा करने का प्रमाणीकर प्रमाणित होना। ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि एग्रोफॉरेस्ट्री जैविक कृषि में एक प्रथा है जिसमें शामिल होती है। तो क्या शामिल होता है? एक ही भूखंड पर पेड़, फसलें और जानवरों को एकीकृत करना। ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाइकलर जैविक कृषि में उपयोग के लिए किया जाता है। तो किसके लिए? मृदा संशोधन के लिए उपयोग किया जाता है। ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन सी जैविक कृषि की प्रथाएं मृदा अपरदन का प्रबंधन करने में मदद करती हैं? तो कौन सी करती हैं? ये कवर क्रॉपिंग करती हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है इनमें से कौन सी एक जैविक खरपतवार प्रबंधन की रणनीति नहीं है? तो कौन सी नहीं है? सिंथेटिक हर्बिसाइड का उपयोग नहीं है। ऑप्शन नंबर ए नंबर इसमें राइट होगा।
अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में पर्माकल्चर की प्रथा पर जोर किस बात पर दिया जाता है? सतत और आत्मनिर्भर प्रणालियों पर। ऑप्शन नंबर इसका बी नंबर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैविक कृषि में कंपोस्ट टी के उद्देश्य क्या होते हैं? तो मृदा संवर्धन करना। ऑप्शन नंबर इसमें डी नंबर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा जैविक कृषि में फास्फोरस का स्रोत होता है? तो कौन सा फास्फोरस का स्रोत होता है? बोन मील, मतलब हड्डी का चूरा जो होता है ये होता है। ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, I F O A M गठन किस वर्ष हुआ था? ये उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। ये कल ही क्वेश्चन मैंने अपनी क्लास में पढ़ाया हुआ था। दोस्तों अगर आप लोगों ने पिछली क्लासें मेरी ली होंगी तो उसमें से कई सारे क्वेश्चन फंसे हुए थे, तो आप लोग वो क्लासें जरूर कर लीजिए करिए और उनमें से क्वेश्चन जरूर आते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ, कोई ऐसे फालतू के क्वेश्चन नहीं लेकर आता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। एक बार चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, जैविक कृषि के बारे में कौन सी बात सच है? तो ए और बी दोनों हुए, हमें फसलों को खिलाना होता है, हमें मिट्टी को खिलाना होता है। ऑप्शन नंबर सी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में संदर्भ में एसआरआई क्या होती है? तो एसआरआई क्या होती है? सिस्टम ऑफ राइस इंसेस्टिफिकेशन, मतलब चावल का संवर्धन प्रणाली होती है। ऑप्शन नंबर ए नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में एक्वापोनिक्स क्या है? तो एक्वापोनिक्स क्या होता है कि मछली के साथ हाइड्रोपोनिक्स का एक, एक प्रकार होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि प्रमाणीकरण के संदर्भ में एनओपी का मतलब क्या होता है? तो एनओपी का मतलब होता है नेशनल ऑर्गेनिक प्रोग्राम, मतलब राष्ट्रीय जैविक कार्यक्रम। ऑप्शन बी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा एक बड़ा जैविक खाद होता है? तो कौन सा बड़ा जैविक खाद होता है? फार्म यार्ड मैन्योर, हरी खाद, कंपोस्ट, उपयुक्त सभी। ऑप्शन नंबर इसमें डी नंबर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जैविक कृषि में प्राकृतिक संवर्धक होता है? तो कौन सा होता है? पीट मॉस होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में कौन सा संगठन जैविक उत्पादों के प्रमाणीकरण के लिए जिम्मेदार होता है? कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण होता है। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा, इसमें सी नंबर राइट होगा उनतीस में, ठीक है। अगला क्वेश्चन होगा कि भारत में कौन सा राज्य जैविक राज्य के रूप में जाना जाता है? तो ये सिक्किम है। ऑप्शन नंबर सी नंबर आपका राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, जैविक कृषि का मुख्य सिद्धांत क्या होता है? तो ये स्थिरता होती है। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर सही है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक उपयोग किया जाने वाला जैविक पोषक संसाधन क्या है? कंपोस्ट होती है। Option number A number right है। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में प्रमुख चुनौती क्या होती है? तो जैविक बीजों की उपलब्धता। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में मुख्य प्रतिबंध क्या है? तो मुख्य प्रतिबंध क्या होता है? तो मुख्य प्रतिबंध जो होता है वो उपयुक्त सभी। ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर सही होगा। कृत्रिम कीटनाशकों का उपयोग और कृत्रिम उर्वरकों का उपयोग और जैव अनुवांशिक रूप से संशोधित संगठनों का उपयोग होता है। अगला क्वेश्चन होगा कि भारत में जैविक खेती का प्रमाणीकरण कौन करता है? तो जैविक भारतीय जैविक भारतीय जैविक प्रमाणन एजेंसी करती है। ऑप्शन नंबर बी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन होगा कि भारत में जैविक खेती को बढ़ावा देने वाला संगठन कौन है? तो जैविक भारत और नवदन्या दोनों हैं। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में जैविक खेती का समर्थन करने वाली सरकारी योजना कौन सी है? तो सरकारी योजना कौन सी हो?
अगला क्वेश्चन है कि भारत में जैविक खेती का समर्थन करने वाली सरकारी योजना कौन सी होती है? तो ये परंपरागत परंपरागत कृषि विकास योजना, ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक खेती में कीट प्रबंधन का एक महत्वपूर्ण पहलू क्या होता है? तो ये प्राकृतिक प्रणाली प्राणियों का उपयोग होता है। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर इसमें राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक खेती में किस प्रकार की फसलों को पसंद किया जाता है? तो किस प्रकार की जैविक अनुवांशिक रूप से संशोधित फसलें, संकर फसलें और स्वदेशी फसल प्रजातियाँ। Option number D number right होगा, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है कि जैविक खेती में आमतौर पर जीवामृत क्या होता है? तो जीवामृत एक कृत्रिम उर्वरक होता है। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर, ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि कौन सा संगठन जैविक खेती के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानक निर्धारित करता है? तो अंतर्राष्ट्रीय जैविक कृषि आंदोलन संघ, ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि एजोला की जैविक खेती में क्या भूमिका होती है? तो ये जैव उर्वरक का कार्य करता है। ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य ने शून्य बजट प्राकृतिक खेती की पहल शुरू की थी? ये इसमें दोनों नंबर दोनों आपके सही है, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। आपने जो भी ऑप्शन टिक किया होगा वो यूनिवर्सिटी अपने अनुसार सही करेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जैविक खेती में खरपतवार प्रबंधन का एक तरीका नहीं है? तो हर्बिसाइड का उपयोग करना नहीं होता है। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक खेती में किसका उपयोग आमतौर पर टाला जाता है? किसका उपयोग टाला जाता है? जीएमओ का उपयोग टाला जाता है। ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत में जैविक उत्पादों के लिए प्रमाणन है? तो कौन सा उत्पादक भारत जैविक होता है? ऑप्शन नंबर आपका सी ए नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैविक खेती में पंचगव्य का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो रोग प्रतिरोध होता है। ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है जैविक खेती में ट्रिकोडर्मा का उपयोग किया जाता है किसके लिए? रोग नियंत्रण के लिए किया जाता है, डिजीज कंट्रोल के लिए। ऑप्शन सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि वर्मी कल्चर सामान्यतः किस प्रकार की कृषि पद्धति से संबंधित है? तो ये एग्रो नो organicfarming से संबंधित है। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा जैविक कृषि में प्राकृतिक कीटनाशक का स्रोत होता है? तो नीम के पत्ते होते हैं। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा बायोपेस्टिसाइड जैविक कृषि में उपयोग होता है? तो बेसिलस थ्यूरिजिनेंसिस होता है। ऑप्शन सी नंबर आपका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है जैविक कृषि में हरी खाद का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो मृदा की उर्वरा शक्ति के लिए करते हैं। Option number B number right होगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में जैविक कृषि के संदर्भ में एनपीओपी का क्या अर्थ होता है? तो राष्ट्रीय जैविक उत्पादन कार्यक्रम, national programme of organic production होता है। ऑप्शन ए नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि कौन सा भारतीय राज्य जैविक उत्पादों के उत्पादन में अग्रणी है? तो ये मध्य प्रदेश में होता है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में माइको राइजोबियम सॉरी जैविक कृषि में राइजोबियम का उद्देश्य क्या होता है? तो ये नाइट्रोजन निश्चित करना होता है। Option number B number right होगा। अगला क्वेश्चन है कि केचुआ जैविक कृषि में क्या भूमिका निभाता है? तो ये मृदा संचारण करता है सॉइल एरेशन के लिए। ऑप्शन नंबर इसमें बी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा जैविक कृषि में अनुमत नहीं है? तो रासायनिक कीटनाशक का उपयोग करना नहीं होता है, ऑप्शन बी सही होगा। अगला क्वेश्चन होगा कि निम्नलिखित कृषि में ट्रैप क्रॉप का क्या अर्थ होता है? तो मुख्य फसल, मुख्य फसल में दूर कीटों को आकर्षित करने वाली फसल होती है, ऑप्शन नंबर बी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में उपयोग किए जाने वाले बायो उर्वरक का उदाहरण कौन सा है? तो बायो उर्वरक कौन सा है? राइजोबियम है, ऑप्शन नंबर सी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक कृषि में फसल चक्र का उद्देश्य क्या होता है? तो फसल चक्र का उद्देश्य होता है कि मृदा की उर्वरा शक्ति को बनाए रखने के लिए की जाती है। ठीक है दोस्तों, अपने पेपर के अनुसार आप लोग इसे मिलान कर लीजिए और वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। अपने दोस्तों के साथ भी इसे जरूर शेयर करिए जिससे वो लोग भी अपने पेपर का मिलान कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।